नमस्कार, सत श्री अकाल, वणक्कम। मैं आपका भाई विवान स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel the Adhiraj classes पे। और गाइज आज से हम शुरू कर रहे हैं अपना हिस्ट्री का topic national freedom movement. History की बात करें, हिस्ट्री में टोटल आपको तीन टॉपिक पढ़ने हैं। एक बार सिलेबस आपको दिखा देता हूं कि कौन-कौन से आपको तीन टॉपिक पढ़ने हैं। तो गाइज ये है आपका एनवायरमेंटल साइंस का kvs prt का सिलेबस, 20 मार्क्स का आपका यहीं से पूछा जाने वाला है, ठीक है। और हिस्ट्री में टोटल आपके तीन टॉपिक हैं, national freedom movement, cultural renaissance और सोशल रिफॉर्मर ऑफ इंडिया। जो आज के मैंने 10 क्वेश्चंस लिए हैं वो लिए हैं मैंने एनसीईआरटी से और एनआईओएस से। एक बार आपको चैप्टर दिखा देता हूं। अगर आप एनसीईआरटी का NATIONAL FREEDOM MOVEMENT पढ़ना चाहते हैं तो एक तो आप चैप्टर 11 है क्लास 8 का, वो आप पढ़ सकते हैं, और एनआईओएस का चैप्टर है इंडियन नेशनल मूवमेंट करके, ये आप पढ़ सकते हैं। ये टोटल 26 पेजेस का है। तो जो मैंने एमसीक्यूज लिए हैं सारे इन्हीं से लिए हैं। और देखो एनसीईआरटी में मिलता है आपको 1870 से, 1870 से, ठीक है, लेकिन हमें पढ़ना है 1857 से। तो ये आपके एनआईओएस में बहुत अच्छे से दिया है क्योंकि क्वेश्चन 1857 से बहुत आते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और अपने क्वेश्चंस को। गाइस जितने भी ये क्वेश्चन रहेंगे उसके बाद आप अपना स्कोर चेक करते रहना साथ-साथ, और लास्ट में अपना स्कोर जरूर मेरे को बताना कि आपका स्कोर क्या रहता है, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, from where did the revolt of 1857 start? 1857 का विद्रोह कहां से प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन है दिल्ली, झांसी, मेरठ, कानपुर। तो गाइज आपको पता होगा 1757 में आपका प्लासी का युद्ध हुआ था और उसके बाद 1857 पूरे 100 साल के बाद एक क्रांति हुई थी जिसे हमने 1857 का विद्रोह किया, विद्रोह का नाम दिया। इस क्रांति की शुरुआत हुई मेरठ से, ठीक है, और ये एक तरह का सैनिक आंदोलन था शुरू में, ठीक है। बाद में ये बन गया आपका स्वतंत्रता संग्राम, पहला भारतीय स्वतंत्रता संग्राम। क्यों? क्योंकि जो मंगल पांडे थे उस समय ये एक अफवाह फैली थी कि जो कारतूस होते हैं जो गन में इस्तेमाल किए जाते हैं उसमें गाय और सुअर की चर्बी मिली होती है और जिसे मुंह से खोलना होता था। तो ये हिंदू और मुसलमान दोनों की भावनाओं को बहुत ठेस पहुंचा रहा था। तो ये एक आंदोलन हो गया उस समय, सैनिक आंदोलन। बाद में ये एक आंदोलन मेरठ से दिल्ली, झांसी, कानपुर तक पहुंच गया और ये स्वतंत्रता संग्राम के लिए ये पहला बहुत बड़ा आंदोलन था, ठीक है। लेकिन जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसने इसे एक साल के अंदर ही दबा लिया, ठीक है। क्यों दबा लिया था? क्योंकि इसके लिए कोई एक मुख्य रूपरेखा नहीं थी, एक सेंट्रल जो एक उद्देश्य होता है, केंद्रीय उद्देश्य, वो नहीं था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है आपको पता चल गया, इसका करेक्ट आंसर है मेरठ, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे।
तो गाइस सेकंड क्वेश्चन है आपका, which Indian mass movement started with the Dandi march of Mahatma Gandhi ji. Question है आपका दांडी मार्च से रिलेटेड, तो ये आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि महात्मा गांधी जी के दांडी मार्च से किस भारतीय जन आंदोलन की शुरुआत हुई थी? ऑप्शन है आपके खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन या भारत छोड़ो आंदोलन। देखो दांडी मार्च के बारे में पहले जान लेते हैं। दांडी मार्च आपको याद होगा, नमक बनाए, नमक कानून भी इसे हम कहते हैं। अंग्रेजों ने नमक के ऊपर बहुत ज्यादा हैवी टैक्सेस लगा दिए थे और नमक क्या है, नमक होती है आपकी बेसिक नीड। तो इस कानून का विरोध करने के लिए, इस कानून को तोड़ने के लिए गांधी जी ने अपने 78 अनुयायी जो उनके समर्थक थे उनके साथ मिलकर साबरमती आश्रम से दांडी तक वो पहुँच गए थे, लगभग 390 किलोमीटर की यात्रा करके, और उन्होंने नमक बनाकर, समुद्र के पानी से नमक बनाकर इस कानून को तोड़ा था। और उसी के साथ पूरे भारत में शुरुआत हुई थी सविनय अवज्ञा आंदोलन की। ठीक है, और दांडी मार्च कब से शुरू हुई थी? ये शुरू हुई थी आपकी ट्वेल्थ मार्च से। और कब पहुँचे थे वो दांडी? वो पहुँचे थे 6 अप्रैल 1930 को। ठीक है, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई ट्वेल्थ मार्च 1930 से। ठीक है, याद रहेगा आपको। आगे चलते हैं। और हाँ, दांडी मार्च में एक बहुत ही, जो इनके 78 अनुयायी थे उसमें एक बहुत ही फेमस नाम था जो इनके साथ गई थी गांधी जी के, सरोजनी नायडू जी। ठीक है, आपने नाम सुना होगा उनका। चलो third question, who was the governor general of India during the revolt of 1857? 1857 के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? 1857 की क्रांति हुई थी ना, उसके समय जो इसके गवर्नर जनरल थे उस समय वो थे आपके लॉर्ड कैनिंग। और उसके बाद से हाँ, गवर्नर जनरल का जो पद था वो ही समाप्त कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि 1857 तक जो सत्ता थी वो थी ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में, और उसके बाद से ये सीधे ब्रिटिश के हाथों में चली गई थी, और जो गवर्नर जनरल का पद था उसको खत्म कर दिया गया था और उसकी जगह वायसराय का पद आ गया था। ठीक है, वायसराय का पद जो है 1857 से शुरू हो गया था और गवर्नर जनरल के पद को खत्म कर दिया गया था। चलिए अब आगे चलते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन पूछता है, Bengal was divided by the British in the year. Bengal का विभाजन, जिसे बंग भंग भी कहते हैं, कब किया गया था? ऑप्शन है आपके उन्नीस सौ, नाइनटीन टेन, नाइनटीन जीरो फाइव और 1920। तो इसका करेक्ट आंसर है 1905। अब इसके बारे में जान लीजिए कि यह कैसे किया गया था और क्यों किया गया था। एग्जैक्ट अगर मैं डेट की बात करूँ तो बंगाल का विभाजन किया गया था 16 अक्टूबर 1905 को, और उस समय के वायसराय थे, अब गवर्नर जनरल नहीं, नहीं थे, वायसराय थे, वो थे आपके लॉर्ड कर्जन।
ठीक है, लॉर्ड कर्जन एक ऐसा आदमी था जो भारतीयों को बिल्कुल पसंद नहीं करता था और वो ये मानता था कि जो अंग्रेज होते हैं वो भारतीयों की तुलना में सब चीजों में सर्वश्रेष्ठ होते हैं। और उस समय बंगाल में क्या था, बंगाल में हिंदू मुस्लिम एकता एक हो रही थी, सभी हिंदू मुस्लिम एक हो रहे थे और ये बात लॉर्ड कर्जन बहुत अच्छे से जानता था। तो उनमें फूट डालने के लिए उसने क्या करा, उसने बंगाल के विभाजन की घोषणा कर दी और उसका उद्देश्य क्या था, जो राष्ट्रीय भावना होती है उसे नष्ट करना था। क्योंकि सभी भावनाओं से ऊपर, आप चाहे हिंदू हैं या मुसलमान हैं, सबसे बड़ी भावना होती है देश की भावना, राष्ट्रवाद की भावना, और वो बंगाल में उठ रही थी। लॉर्ड कर्जन उसे दबाना चाहता था, इसीलिए उसने ये फूट डालने के लिए बंगाल का विभाजन कर दिया और उसके पीछे उसने कारण दिया कि जी बंगाल बहुत बड़ा है, उसको संभालना बहुत मुश्किल है, इसलिए हम उसका बंटवारा कर रहे हैं। इसमें एक पक्ष जो था वो मुस्लिम बहुल था और एक पक्ष जो था हिंदू बहुल था, तो उनके बीच में बंटवारा करने का उसका कारण यही था कि राष्ट्रवाद की भावना को दबाया जा सके। और डेट क्या है, 16 अक्टूबर 1905। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन है, who was the first Indian governor general of free India? देखिए, वायसराय का पद उन्नीस सौ सैंतालीस तक ही रहा था और उसके बाद वायसराय के पद को भी खत्म कर दिया और आ गया आपका गवर्नर जनरल का पद। ठीक है, और first Indian, first Indian governor general जो थे फ्री इंडिया के, आजाद भारत के जो पहले गवर्नर जनरल थे, पहले भारतीय, वो थे आपके सी राजगोपालचारी। ठीक है, अब क्वेश्चन में वो ट्विस्ट क्या करता है, कई बार ये इंडियन हटा देगा। चलो अब इसका आंसर बताओ, who was the first governor general of free India? तो पहले फ्री इंडिया के जो गवर्नर जनरल थे वो थे आपके लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, और यही भारत के अंतिम वायसराय भी थे। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आजादी मिली तो फर्स्ट गवर्नर जनरल के रूप में यही रहे थे। ठीक है, लेकिन इंडियन कौन थे, पहले इंडियन वो थे आपके सी राजगोपालचारी। ठीक है, तो इनको इसीलिए रखा गया था कि जो ये भारत के प्रशासनिक कार्य हैं उनकी देखरेख ये कर सके। ठीक है, याद रखना। अब चलते हैं अपने सिक्स्थ क्वेश्चन पे। सिक्स्थ क्वेश्चन है, the non cooperation movement was suspended in February 1922 on account of. जो असहयोग आंदोलन था 1922 में उसको निलंबित कर दिया था गांधी जी ने, ये क्यों किया था? चार ऑप्शन है आपके पास, चौरी चौरा कांड, हिंदू मुस्लिम दंगा, महात्मा गांधी की गिरफ्तारी और 6 साल के लिए उनका कारावास, और उपरोक्त सभी। तो जान लेते हैं पहले कि असहयोग आंदोलन क्या था। देखिए, असहयोग आंदोलन 1920 में इसकी शुरुआत हुई थी और अठारह सौ सत्तावन के बाद ये एक बहुत बड़ा मूवमेंट था जिसने ब्रिटिश को हिला के रख दिया था।
और इसको खत्म कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि चौरी चौरा में कुछ किसानों ने मिलकर एक पुलिस स्टेशन में आग लगा दी थी और जिसके कारण बहुत सारे पुलिस वाले उसमें मारे गए थे, जल गए थे। तो गांधी जी जो थे अहिंसावादी थे, उन्हें ये पसंद नहीं आया, इसलिए उन्होंने फरवरी 1922 में असहयोग आंदोलन को खत्म करने की घोषणा कर दी। और असहयोग आंदोलन एक ऐसा आंदोलन था जिसमें बहुत सारे लोग, जैसे कि आपके टीचर्स हो गए, ठीक है, और जो न्यायालय में होते हैं जज हो गए, उन सबने असहयोग यानी कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसका सहयोग करने से मना कर दिया था, क्योंकि गांधी जी ने कहा था कि अगर ब्रिटिश को अगर हम इंडियन सपोर्ट ही नहीं करेंगे तो एक साल के अंदर भारत आजाद हो जाएगा, भारत को स्वराज मिल जाएगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं सेवंथ क्वेश्चन पे। सेवंथ क्वेश्चन पूछता है arrange the following historical events in the chronological order of their occurrence. जैसे जैसे ये इवेंट्स हुए हैं उनके अकॉर्डिंगली इनको अरेंज कीजिए। तो पहला है आपका चंपारण सत्याग्रह, दूसरा है आपका पार्टीशन ऑफ बंगाल और थर्ड है आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड। चंपारण सत्याग्रह अगर हम बात करें ये कब हुआ था? ये आपका हुआ था 1917 में। गांधी जी जब भारत आए थे उनके द्वारा चलाया गया ये पहला आंदोलन था बिहार में। पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ आपका 1905 में और जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 याद होगा आपको, ये 1919 में हुआ था। तो देख लो पहले कौन सा हुआ, सेकंड, फिर कौन सा हुआ आपका फर्स्ट, फिर है आपका थर्ड। सेकंड, फर्स्ट और थर्ड, कौन सा ऑप्शन हो गया? ऑप्शन सी। ठीक है, डेट जरूर याद रखना। अब चलते हैं हम आगे अपने एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन है आपका, Marathi newspaper Kesari was edited by. Marathi newspaper जो केसरी है उसकी शुरुआत किसने की थी, उसके एडिटर कौन थे? तो गाइज इसका आंसर है बाल गंगाधर तिलक। केसरी के अलावा इन्होंने एक न्यूज़पेपर की शुरुआत और की थी जिसका नाम था मराठा, और ये कौन सी लैंग्वेज में था? ये था आपका इंग्लिश लैंग्वेज में। ठीक है, और बाल गंगाधर तिलक का पूरा नाम आपको पता होगा, इनको लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इनको? क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे, एक होनहार व्यक्ति थे, और अठारह सौ सत्तानवे में, 1897 में इनके ऊपर राजद्रोह का मुकदमा चलाया गया। ठीक है, लोग इन्हें काफी पसंद करते थे, तब इन्हें लोकमान्य की उपाधि दी गई थी। ठीक है, चलो, तो इनके द्वारा दो न्यूज़पेपर थे, केसरी और मराठा। केसरी मराठी लैंग्वेज में था और मराठा इंग्लिश लैंग्वेज में था। ठीक है, चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन पे। लाल बाल पाल, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। Which of the following is not included in Lal Bal Pal? Lal Bal Pal में कौन शामिल नहीं है? ये एक तिगड़ी थी, जो हमारे फ्रीडम मूवमेंट हुए उसमें ये एक तिगड़ी थी, लाल बाल पाल। ठीक है, तो लाल से हैं आपके लाला लाजपत राय, बाल से हैं आपके बाल गंगाधर तिलक और पाल से हैं आपके बिपिन चंद्र पॉल। ये तीनों नेता जो थे ये गर्म जोशी के नेता थे।
गरम जोशी, जैसे सनी देओल है ना, तो बिल्कुल ये गर्म जोशी के थे। ये मानते थे कि सिर्फ भारत आजाद हो सकता है तो सिर्फ हथियारों के बल पे आजाद हो सकता है। कुछ गर्म जोशी और कुछ नरम जोशी के भी थे, जो सिर्फ सत्याग्रह, जो गांधी जी की भावनाओं का आदर करते थे और उनके जो अनुयायी थे उन्हीं की तरह भारत को आज़ाद कराना चाहते थे। तो ये तीनों थे गर्म जोशी के नेता। इनकी जो रणनीति होती थी बहुत अलग तरह की होती थी। और जो बाल गंगाधर तिलक, मैंने अभी बताया ना आपको, ये दो न्यूज़पेपर भी चलाते थे, उसमें ये बेझिझक और बेधड़क होकर लिखते थे, ठीक है, ताकि लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना शामिल हो, लोग अपने घरों से आज़ादी के लिए निकलें, ठीक है। तो चलते हैं हम अपने नए लास्ट क्वेश्चन पे, जो है आपका टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन है आपका, who said Swaraj is my birth right and I will have it. पूरी बात है ये, आई विल हैव इट. किसने कहा था ये? तो ये कहा था आपके बाल गंगाधर तिलक जी ने कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। तो गाइज ये थे आपके टेन क्वेश्चन आज के, और सारे विद एक्सप्लेनेशन मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। आप चेक कर सकते हैं अपनी नॉलेज की आपका स्कोर क्या है, और उसके बाद आप मुझे अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, थैंक यू गाइज।